Manipur पिछले सात महीनों से जातीय संघर्ष की आग में सुलग रहा है, लेकिन डबल इंजन की सरकार राज्य में शांति स्थापित नहीं कर पाई है। प्रदेश में बदतर हालात को देखते हुए कई संवेदनशील इलाकों में Internet की सेवा बंद थी, लेकिन जब दोबारा से Internet की सेवा बहाल की गई तो प्रदेश में हिंसा फिर से भड़क उठी।
पिछले सात महीने से Manipur जातीय संघर्ष की आग में सुलग रहा है। Manipur को लेकर PM modi और राज्य की बीजेपी सरकार पूरी तरह से फेल नजर आ रही है। दो समुदायों के बीच इस संघर्ष में डेढ़ सौ से भी ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। कई लोगों के आशियाने मिट्टी में मिल गए हैं, लेकिन अभी तक हिंसा रुकते दिखाई नहीं दे रही है और अब ताजा घटना में तेरह लोगों की जान चली गई। सुरक्षा बलों के अधिकारियों ने कहा है कि दोपहर के करीब टेंगनौपाल जिले के साइबोल के पास लेटीथू गांव में मिलिटेंट्स के दो गुटों के बीच टकराव हुआ। दरअसल हिंसा प्रभावित क्षेत्रों में बीते सात महीने से Internet बैन था, जिसे सरकार ने तीन दिसंबर को हटा दिया। Internet बैन के हटते ही ताजा हिंसा की ये घटना सामने आ गई। सुरक्षा बलों के अधिकारियों के मुताबिक सुरक्षा बल हिंसा की जगह से लगभग 10 किलोमीटर दूर थे और जब सेनाएं आगे बढ़ी तो इस घटना के बारे में पता चला। इस घटना को लेकर अभी तक कोई अधिकारी खुलकर बात करने के लिए तैयार नहीं है। बहरहाल प्रदेश में डबल इंजन की सरकार है और अभी तक Manipur का हाल बेहाल है। db live ki report.